नमस्कार साथियों, उत्तर प्रदेश पीसीएस मुख्य परीक्षा 2013 के हल प्रश्न पत्र को तैयार करेंगे और उसमें भी पहला प्रश्न पत्र पहले देखेंगे। तो प्राचीन इतिहास को देखते हैं। पहला सवाल, निम्नलिखित वैदिक देवताओं में से किसे उनका पुरोहित माना जाता था? तो सही जवाब है बृहस्पति। फिर है, युद्ध भूमि में बड़ी संख्या में सैनिकों के मारे जाने अथवा आहत हो जाने के बाद किस भारतीय गण अथवा राज्य की स्त्रियों ने सिकंदर के विरुद्ध शस्त्र धारण किया था? अति महत्वपूर्ण सवाल है साथियों, रिपीट हो सकता है। तो वह राज्य था मत्सग, याद रखिएगा। संस्कृत के कवि और नाटककार कालिदास का उल्लेख हुआ है दोस्तों किसमें? पुलकेशियन द्वितीय के ऐहोल अभिलेख में। बहुत महत्वपूर्ण है साथियों। फिर है, निम्नलिखित में से कौन अपने पिता के अभियानों के क्रम में सैनिक छावनी में पैदा हुआ था? तो सही जवाब है अमोघ वर्ष राष्ट्रकूट। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए और आप सबके सहयोग से, प्रेम और स्नेह से जो है लगातार सब्सक्राइबर बढ़ रहे हैं। जल्द ही हम लोग एक हज़ार पार कर जाएंगे। मंदिर बताए गए हैं दोस्तों और कहाँ अवस्थित हैं। तो ईंट से निर्मित मंदिर जो है दोस्तों भीतरगांव में है। दशावतार मंदिर देवगढ़ और शिव मंदिर भूमरा और विष्णु मंदिर जो है एरण में अवस्थित है, याद रखिएगा। जी हाँ साथियों, टारगेट करंट ए के एक दो तीन ये हमारा टेलीग्राम चैनल है। यहाँ पर आपको चैनल से संबंधित सारी जानकारी, सारे अपलोड होने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन और साथ ही पीडीएफ उपलब्ध रहती है, तो इसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। और साथ ही साथियों यहाँ पर करंट अफेयर्स की क्विज चलाई जा रही है, तो लाभान्वित होने के लिए ज़रूर इसको ज्वाइन कीजिए। और हाँ, उनका स्तर कैसा है उसको जांचने के लिए एक बार देखें ज़रूर, प्रश्नों को जांचने के लिए। मुझे तो नहीं लगता है कि टेलीग्राम पे कोई और इस तरह की कोई चला रहा होगा। मतलब प्रश्नों की गुणवत्ता की बात कर रहा हूँ, कितने महत्वपूर्ण है इस तरह की। बाकी चला तो आजकल हर कोई रहा है। कथन और कारण दिए गए हैं। <clears throat> Balban ने अपने शासन को शक्तिशाली बनाया और सारी सत्ता अपने हाथ में केंद्रित कर ली। कारण क्या था? कारण क्या था साथियों? वह उत्तर पश्चिम सीमा को मंगोल आक्रमण से सुरक्षित करना चाहता था।
तो बात ये भी ठीक है कि वह मंगोलों के आक्रमण से अपने राज्य को बचाना चाहता था, लेकिन यह व्याख्या नहीं कर रहा है, तो इसलिए ए और आर दोनों सही हैं, लेकिन समुचित व्याख्या नहीं है, अतः विकल्प भी सही उत्तर होगा। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। रचनाएं दी गई हैं और उनके लेखक दिए गए हैं। तो तबकात अकबरी जो है किसके द्वारा लिखी गई है? निजामुद्दीन के द्वारा। तबकात नासरी मिनहाजुद्दीन सिराजुद्दीन या फिर मिनहाज उज सिराज भी मिलेगा आपको, तो कंफ्यूज नहीं होना है। तारीख़ फिरोजशाही किसके द्वारा लिखी गई है? तो जियाउद्दीन बर्नी के द्वारा। तारीख़ यामिनी अल उत उतबी के द्वारा लिखी गई है, या फिर आपको उतबी भी मिलेगा कहीं कहीं, तो उतबी याद रख लीजिए, अल को छोड़ दीजिएगा। निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया था? तो साथियों गयासुद्दीन तुगलक। इसकी आधारशिला किसने रखी थी? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। आधारशिला क्या दोस्तों, इसका निर्माण ही कराया था। उसके बाद इल्तुतमिश ने भी सहयोग दिया और फिरोज शाह तुगलक ने जो है इसकी चौथी मंजिल का निर्माण कराया था। निम्नलिखित सूफी शाखाओं के किस एक में संगीत निषिद्ध है? तो सही जवाब है नक्शबंदिया। जो सूफी शाखा है सूफी संतों की, इसमें संगीत जो है निषिद्ध है, याद रखिएगा। तो बंदिया कैसे याद रखना है? बंदिया मतलब बंदिश लगी हुई है संगीत पे। फिर क्या करना है, संत दिए गए हैं और किस संप्रदाय से संबंधित हैं उनको मैच करना है। तो मोइनुद्दीन चिश्ती जो हैं वह चिश्तिया संप्रदाय से हैं। शेख अहमद सरहिंदी जो हैं वह नक्शबंदिया से हैं। दारा शिकोह कादरिया से है और शेख शहाबुद्दीन जो हैं सुहरावर्दिया से संबंधित हैं, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किसे भारत का सादी कहा जाता है? तो सही जवाब है अमीर हसन को। अमीर हसन ए देहलवी को भारत का सादी कहा जाता है। निम्नलिखित में किसने हितोपदेश का फारसी में अनुवाद किया था? तो सही जवाब है ताजुल माली, या फिर कहीं कहीं ताजुल मासिर भी आपको मिलेगा। तो हितोपदेश का फारसी भाषा में अनुवाद किया था। किस नाम से? मुफरी उल कुतुब के नाम से। निम्नलिखित में से कौन एक मुगल सम्राट द्वारा नियुक्त बंगाल का अंतिम गवर्नर था? अच्छा सवाल है, रिपीट कर दिया जाता है। तो मुर्शिद कुली खान। अष्टप्रधान नामक मंत्रिपरिषद होती थी दोस्तों कहाँ? मराठा शासन में, याद रखिएगा अष्टप्रधान।
माफ़ कीजिएगा। फिर है, निम्नलिखित में से किसे द्वितीय ताजमहल कहा जाता है? हुमायूं का मकबरा, एतमादुद्दौला का मकबरा या फिर रबिया उद दौरानी का मकबरा? तो सही जवाब है रबिया उद दौरानी के मकबरे को ही ताजमहल की फूहड़ नकल कहा जाता है या द्वितीय मकबरा कहा जाता है। इसे किसने बनवाया था? औरंगजेब ने बनवाया था। कहाँ? औरंगाबाद में अपनी पत्नी दिलरास बानो बेगम या रबिया उद दौरानी की याद में बनवाया था। निम्नलिखित चित्रकारों में से किसे जहांगीर ने नादिर उज जमा की उपाधि दी थी? दोस्तों देखिए, रिपीट कर दिया गया है सवाल। तो अबुल हसन को। पिछली बार क्या पूछा था? पिछले पेपर में आपको बताया था नादिर उल अस्त्र की उपाधि की बात की गई थी, तो वह किसे दी गई थी जहांगीर के द्वारा? तो उस्ताद मंसूर, उस्ताद मंसूर जो चित्रकार थे उनको दी गई थी कौन सी? नादिर उल अस्र। और नादिर उल जमा, नादिर उज जमा की उपाधि जो है अबुल हसन को दी गई, याद रखिए, याद रखिएगा। पंजाब के विलय के पश्चात पंजाब पर शासन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन तीन की परिषद का सदस्य नहीं था? तो सही जवाब है एच एम इलियट। बाकी जॉन लॉरेंस, हेनरी लॉरेंस और मॉन्टगोमरी तीनों जो हैं इस परिषद के सदस्य थे, याद रखिएगा। अठारह सौ उनचास में डलहौजी द्वारा पंजाब विलय के बाद उस पर शासन करने के लिए एक समिति का गठन किया गया था। इसके अध्यक्ष कौन थे? हेनरी लॉरेंस थे। निम्नलिखित बंगाल के गवर्नर जनरलों में से कौन एक तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध से संबद्ध है? तो सही जवाब है लॉर्ड कॉर्नवालिस, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध। फिर क्या करना है? बताना है कि कौन सा सही सुमेलित है। तो लॉर्ड एलेनबरो जो है अवध के विलीनीकरण से संबंधित नहीं है, डलहौजी सिंध के विलय से संबंधित नहीं है, लॉर्ड वेल्जली जो है चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में सम्मिलित था, यह कथन सही है। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में जो है टीपू की मृत्यु हो गई थी। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध दोस्तों हैदर अली ने जीत लिया था, ये भी याद रखना है।
एलनबरो सिंध के विलय से संबंधित हैं। डलहौजी अवध का विलय किया था कुशासन का आरोप लगाकर, और वेल्जली जो हैं चौथे आंग्ल मैसूर युद्ध से, और हेस्टिंग जो हैं तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध से संबंधित रहे हैं। रविंद्रनाथ टैगोर के निम्नलिखित में से कौन उनके विषय में जो है कौन एक कथन असत्य है? तो उन्होंने स्वदेशी आंदोलन के आर्थिक पक्ष का समर्थन किया था, यही कथन असत्य है। बाकी उनके गीतों में मराठों के बहादुरी का खंडन किया गया है, यह भी सही है। उन्होंने शिवाजी और गुरु गोविंद सिंह को राष्ट्र निर्माता के रूप में देखा, यह भी सही है। और प्राचीन भारत और उसकी संस्कृति का गौरव गान किया, यह कथन भी सही है। उन्होंने जो है स्वदेशी आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों को जलाने पर इसे निष्ठुर बर्बादी कहा था, याद रखिएगा। अगला सवाल, उन्नीस सौ उनतीस में नागपुर में संपन्न All India Trade Union Congress की अध्यक्षता किसने की थी? तो जवाहरलाल नेहरू ने की थी। फिर है, निम्नलिखित समाज सुधारकों में से कौन, अब वो रात के प्रहरी जाग रहे हैं और अपना काम कर रहे हैं तो आवाज़ें आ रही होंगी, तो प्लीज़ इग्नोर it. निम्नलिखित समाज सुधारकों में से कौन संस्कृत भाषा में प्रवीणता के लिए जाना जाता है? तो दयानंद सरस्वती, ईश्वर चंद्र विद्यासागर और राजा राममोहन राय, तीनों को जाना जाता है। निम्नलिखित में से किसने स्वयं को हिंदुस्तान का तोता कहा था? तो सही जवाब है अमीर खुसरो। पिछली बार आपको बताया था कि गुरु गुरु रह गए और चेला शक्कर हो गया था, तो खुसरो ने जो है, देखिए यहाँ पर इन्होंने गलत दिया है, अमीर खुसरो ने दिल्ली के सात सुल्तानों का शासन देखा था, गलत है, आठ सुल्तानों का शासन देखा, ना कि सात। सात का किसने देखा? जो इनके गुरु हैं निजामुद्दीन औलिया, जिन्हें महबूब ए इलाही के नाम से भी जाना जाता है। हिंद स्वराज महात्मा गांधी के द्वारा लिखा गया था दोस्तों, गुजराती भाषा में, याद रखिएगा। निम्नलिखित पत्रकारों में से कौन महात्मा गांधी का जीवनीकार है? तो लुई फिशर जो हैं महात्मा गांधी के जीवनीकार हैं, लुई फिशर। वेब मिलर ने क्या किया है दोस्तों? सविनय अवज्ञा आंदोलन का चित्रण किया है, ये भी याद रखिएगा। पिछली बार नेहरू के जीवनीकार पूछे थे, इस बार गांधी जी के पूछ लिए गए हैं। साइमन कमीशन का कौन एक सदस्य उदारवादी दल का था? तो सही जवाब है जॉन साइमन जो हैं उदारवादी दल के थे।
1927 में इसकी नियुक्ति हुई थी और 1928 में जो है ये भारत आया था, याद रखिएगा। कुल सात सदस्य थे, लेकिन एक इसमें भारतीय नहीं था, सब के सब गोरे थे, इसलिए इसका विरोध किया गया था। निम्नलिखित अधिनियमों में से प्रथम बार किसने गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के पद हेतु प्रावधान किया गया था? किसमें किया गया था? तो सही जवाब है रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर। Journey through the kingdom of Awadh in the year 1849 to 50 report किसके द्वारा लिखी गई थी? तो डब्ल्यू एच स्लीमैन के द्वारा। इतना लंबा नाम याद नहीं रखना है, जर्नी थ्रू द किंगडम बस इतना ही याद रखिएगा। ये रिपोर्ट किसके द्वारा लिखी गई थी? तो स्लीमैन के द्वारा लिखी गई थी। फिर है, निम्नलिखित में से किसने कौमी आवाज़ पत्र का आरंभ किया था? तो सही जवाब है जवाहरलाल नेहरू। कौन सा सही सुमेलित है? तो भगत सिंह जो हैं दोस्तों, an introduction to the dreamland से संबंधित रहे हैं। बाकी बंदी जीवन जो है दोस्तों सुभाष चंद्र बोस की रचना ना होकर सचिंद्र सान्याल की है, याद रखिएगा। सुभाष चंद्र बोस की कौन सी है? तो इंडियन स्ट्रगल जो है सुभाष चंद्र बोस की रचना है। और भगवती चरण बोरा की जो है रचना जो है बम के नाम से दोस्तों याद नहीं आ रहा है, फिलॉसफी ऑफ बम, जी हाँ। 1916 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? तो अंबिका चरण मजूमदार या फिर एसी मजूमदार। गदर पार्टी का पत्र गदर क्या था दोस्तों? तो एक साप्ताहिक पत्र था, याद रखिएगा। गदर पार्टी का गठन जो है 1913 में हुआ था। निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस एक जनपद में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समानांतर सरकार की स्थापना की गई थी? तो बलिया में। किसने? चित्तू पांडे ने की थी, ये भी याद रखिएगा। शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्व की सहानुभूति चाहता हूँ, यह कथन किससे संबंधित है? तो सही जवाब है गांधी की दांडी यात्रा से। यही कथन जो है दोस्तों और जेलेंस्की ने जो है जब रूस ने आक्रमण किया था यूक्रेन पर तब कहा था, इसी से मिलता जुलता कथन था, तो हो सकता है पूछ लिया जाए। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और घटनाओं का सही काल क्रम जो है व्यवस्थित कीजिए।
तो सीधे व्याख्या पर चलते हैं। गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को हुआ। भगत सिंह को फांसी 23 मार्च 1931 और कराची अधिवेशन 29 मार्च 1931 और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन सितंबर 1931। तो इनको जब सेट करेंगे तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असहयोग आंदोलन के संबंध में सही नहीं है? इस आंदोलन की अवधि 1920 से 1922 तक की थी, एकदम सही है। एक वर्ष के भीतर स्वराज की प्राप्ति इसका लक्ष्य था, यह भी सही है। इसमें बहिष्कार की योजना थी, यह भी सही है। एम ए जिन्ना ने इस आंदोलन का समर्थन किया था, यही कथन गलत है। इन्होंने इसका समर्थन करने के बजाय विरोध किया था, याद रखिएगा। मुस्लिमों के लिए एक पृथक देश की प्रथम बार एक निश्चित अभिव्यक्ति कहाँ हुई थी? तो सही जवाब है 1930 के मुस्लिम लीग के इलाहाबाद अधिवेशन के इकबाल के अध्यक्षीय भाषण में जो है इसकी अभिव्यक्ति हुई थी। लेकिन 1940 के मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में ये फैसला ले लिया गया था कि एक देश पाकिस्तान होगा। आज़ाद हिंद फौज दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 12 नवंबर 1945 को मनाया जाता है। भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारत का प्रधान सेनापति कौन था दोस्तों? तो सही जवाब है लॉर्ड वेवेल। लॉर्ड वायसराय और गवर्नर जनरल लॉर्ड लिनलिथगो का कार्यकाल भारत में सबसे लंबा था, यह भी याद रखिएगा। भगत सिंह का स्मारक कहाँ स्थित है? तो फिरोजपुर में स्थित है, सतलज नदी के तट पर, ये भी याद रखिएगा। निम्नलिखित में से किसे साम्यवाद का उच्चतम पुजारी कहा गया? जवाहरलाल नेहरू को। तो सिंह जो है सतलज में पानी पीता है, तो भगत सिंह की बात हो रही है दोस्तों, तो इनकी जो समाधि है वह सतलज नदी के किनारे है, ये याद रखने के लिए ट्रिक बनाया गया है। निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों के जलाए जाने का विरोध किया? अभी हम ऊपर भी देख चुके हैं, इन्होंने इसे निष्ठुर बर्बादी कहा। किसने? बाबा रविंद्रनाथ टैगोर ने। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और उन्हें व्यवस्थित कीजिए। रौलट एक्ट जो है 1919 में बना। मार्च जलियांवाला कांड कब हुआ? 13 अप्रैल 1919। और कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन जो है दिसंबर 1919 में हुआ था।
खिलाफत आंदोलन सितंबर 1920 में शुरू हुआ था। तो विकल्प ए सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित प्रांतों में से किस प्रांत के सत्याग्रहियों की संख्या महात्मा गांधी के दांडी कूच से सर्वाधिक थी? तो सही जवाब है गुजरात। बापू माई मदर शीर्षक संस्मरण किसने लिखा था? तो मनु बहन ने जो है यह संस्मरण लिखा था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित अधिवेशनों में से किस एक की अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने सर्वप्रथम की थी? तो सही जवाब है लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। कौन सा सही सुमेलित है? तो राम मनोहर लोहिया जो हैं उनके द्वारा लिखी गई पुस्तक है the guilty man of India partition. बाकी glimpses of the world history Jawaharlal Nehru की है, the great divided H B Hudson की है, हिंद स्वराज गांधी जी की, guilty man of India's partition Ram Manohar Lohia की है, जैसा कि ऊपर हम लोग देख भी चुके हैं। सूची एक को सूची दो से मिलाना है, घटनाएं दी गई हैं। सुभाष चंद्र बोस जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुरा अधिवेशन में अध्यक्ष रहे थे। वल्लभ भाई पटेल पटेल के संरक्षण में ऑपरेशन पोलो चलाया गया था, जैसा कि मैं पिछली बार भी बताया हूँ। ऑपरेशन पोलो किसको? जो हैदराबाद का निजाम था उसको भगाने के लिए, मतलब हैदराबाद के विलय के लिए ऑपरेशन पोलो चलाया गया था पुलिस के द्वारा। तो वल्लभ भाई पटेल जब एकीकरण हो रहा था, तो खाली याद करने के लिए मैंने बताया है ऑपरेशन पेलो। इकबाल जो है 1930 के मुस्लिम लीग सम्मेलन की अध्यक्षता में था, इलाहाबाद में हुआ था। बटुकेश्वर दत्त जो हैं सेंट्रल असेंबली में बम फेंकने के लिए जाने जाते हैं। भूगोल में देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित नहीं है? तो गोविंद घाट मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित नहीं है। बाकी गुप्त काशी, रामबाड़ा और गौरी कुंड तीनों जो हैं मंदाकिनी नदी के किनारे अवस्थित हैं। राज्यों के निर्माण का सही अवरोही क्रम क्या है दोस्तों? तो माफ कीजिएगा, राजस्थान का निर्माण 1956 में, महाराष्ट्र का 1960 में और हरियाणा उन्नीस सौ छियासठ में गठित हुआ था। किशन गंगा एक सहायक नदी है दोस्तों, किसकी? झेलम की, याद रखिएगा।
जारवा जनजाति या फिर जोरवे जनजाति जो हाल ही में चर्चा में रही थी, कहाँ की है? अंडमान निकोबार की। पंजाब के पूर्व महाराजा दलीप सिंह के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन सत्य है? तेईस अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे को उसका निधन जो है पेरिस में हुआ था, यही कथन सत्य है। अंत्य अंत्येष्टि जो है इनकी इंग्लैंड में हुई थी। इन्होंने जो है ईसाई धर्म अपना लिया था। जैवमंडल आगार और अवस्थिति की बात कही गई है और कहा गया है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो मानस जो है जैवमंडल आगार कहाँ मेघालय में ना होकर असम में है। बाकी नंदा देवी उत्तराखंड में, कंचनजंगा सिक्किम में, अगस्त मलाई जो है केरला में है। सभी कथन सही है। राजस्थान का लगभग एकाधिकार है दोस्तों किसमें? जस्ता में। जी हाँ दोस्तों, आर्थिकी आ गई है, उसमें जो है हम लोग ये उत्पादन और ये खनिज वगैरह और जो भी आर्थिकी से संबंधित महत्वपूर्ण मुद्दे हैं उन सबको समेट लेंगे, तो निश्चिंत रहिए, उस पर काम शुरू हो गया है। वन स्थिति रिपोर्ट भी आपको उसी में मिलेगी। तो ये जो सवाल हैं इनको हम लोग छोड़ते चलेंगे जो अपडेट अपडेटेशन की मांग करते हैं। हिंडाल्को स्थापित है दोस्तों कहाँ? उत्तर प्रदेश के रेणुकूट में। रेणुकूट कहाँ है? तो सोनभद्र में। निम्नलिखित में से कौन एक भू आबद्ध देश नहीं है? तो अजरबैजान भू आबद्ध देश नहीं है। बाकी उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान तीनों जो हैं लैंड लॉक्ड कंट्रीज हैं। स्थानीय वायु का नाम दिया गया है और देश दिए गए हैं। तो सिराको दोस्तों कहाँ? लीबिया में चलती है। बोरा जो है इटली में और ब्लिजर्ड या फिर ब्लिजार्ड कनाडा में चलती है, याद रखिएगा। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो मेसाबी रेंज जो है कोयला क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध नहीं है। बाकी क्लीवलैंड लोहा इस्पात के लिए, डेट्राइट मोटर गाड़ी के लिए और फिलाडेल्फिया जो है पोत निर्माण के लिए जाना जाता है। मिसाबी रेंज लौह अयस्क के लिए जानी जाती है, याद रखिएगा। किस एक महाद्वीप में उसके संपूर्ण क्षेत्रफल में मैदानी भाग का प्रतिशत सर्वाधिक है?
तो सही जवाब है यूरोप। निम्नलिखित देशों में प्रति एकड़ कपास उत्पादन उच्चतम है, इसको छोड़ते हुए आगे बढ़ते हैं। बता दिया है कि आर्थिकी में कंप्लीट करवा दूंगा। दोस्तों फरवरी महीने का पूरा करंट अफेयर्स एक ही वीडियो में दिया गया है, मतलब चार वीडियो में दिया है, छोटी छोटी वीडियो हैं, चारों देख लीजिएगा। और पूरे नोट्स की जो कि हैंड रिटन फॉर्मेट में है उसकी पीडीएफ जो है टेलीग्राम चैनल पे दे दी गई है, तो वहाँ से <clears throat> download कर लीजिएगा। कोयला क्षेत्र दिया गया है और कौन सा कहाँ पाया जाना है या जाता है उसका मिलान करना है। तो कुजबास जो है रूस में अवस्थित है, रेड बेसिन चीन में है, ब्रिस्टल यूनाइटेड किंगडम में, New South Wales New South Wales Australia में है, याद रखिएगा। निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से कौन रेशमी वस्त्र का सबसे बड़ा उत्पादक है? इसको छोड़ते हैं, अपडेट करके आपको बताऊंगा आर्थिकी में। फिर कौन सा युग्म गलत है? रूर औद्योगिक प्रदेश जर्मनी में है, फ्लैंडर्स औद्योगिक प्रदेश बेल्जियम और फ्रांस में है, स्कॉटलैंड औद्योगिक क्षेत्र स्वीडन में ना होकर दोस्तों कहाँ हो सकता है? आप लोग जान ही रहे होंगे, यूके में होगा। आपको बताया है कि यूके का निर्माण जो है ईडब्ल्यूएस से हुआ है, ईडब्ल्यूएस इंग्लैंड, वेल्स और स्कॉटलैंड। और न्यू इंग्लैंड औद्योगिक क्षेत्र यूएसए में है। पिछली पिछले पेपर में भी मतलब जो आपको बता चुका हूँ, हालांकि है अगला, मेरे कहने का मतलब यहीं से उसमें उठा के पूछ लिया गया था। फल उत्पादन में भारत का योगदान पूछा है। जेली बनाने में कौन सा फल सर्वाधिक उपयुक्त है? तो अमरूद। <coughs> निम्नलिखित राज्यों में किसका नगरीय घनत्व उच्चतम है? तो पश्चिम बंगाल, लेकिन अब जो है दोस्तों बिहार है, याद रखिएगा। ये 2000, माफ़ कीजिएगा, पश्चिम बंगाल ही है दोस्तों। यहाँ पर नगरीय घनत्व की बात हो रही है, टोटल घनत्व की नहीं बात हो रही है, नगरीय घनत्व की। 2001 के अनुसार 14 वर्ष से कम आयु वाले आयु वालों की संख्या सकल आबादी का कितना प्रतिशत है? तो 31% है। अंतिम दो दशकों में, बीसवीं सदी के अंतिम दो दशकों में 1981 से 2001 में उच्चतम जनसंख्या वृद्धि अंकित की गई थी दोस्तों, कहाँ? नागालैंड में।
2011 की जनगणना के अनुसार भारत भारत में दस लाखी नगरों की संख्या कितनी है? तो तिरपन है। उत्तर प्रदेश में कितने दस लाखी नगर हैं? तो ये भी याद रखिएगा, सात। जनगणना 2011 के अनुसार सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा है? तो हरियाणा है। और लिंगानुपात में सर्वाधिक वृद्धि दोस्तों यही हुई है हरियाणा में, ये भी आपको याद रखना है। भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसका जनसंख्या की दृष्टि से द्वितीय तथा क्षेत्रफल की दृष्टि से तृतीय स्थान है? तो महाराष्ट्र। और जनसंख्या की दृष्टि से पहला कौन होगा? तो अपना उत्तर प्रदेश। ग्रामीण विकास के लिए पायलट परियोजना का प्रारंभ किया गया कब? 1948 में। करंट अफेयर का सवाल छोड़ते हैं। निम्न में से किसे विश्व का चीनी का कटोरा कहा जाता है? तो किसे? क्यूबा को। ये सिगार उत्पादन के लिए भी जाना जाता है, याद रखिएगा, सिगार निर्माणकर्ता। निम्नलिखित देशों में से कौन एकमात्र चुकंदर से चीनी तैयार करता है? तो यूक्रेन। निम्नलिखित देशों में कौन मक्का उत्पादन पूछा है, इसको छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। फसलों के संस्थान दिए गए हैं दोस्तों और पूछा है कौन सा कहाँ पाया जाता है, तो शॉर्ट फॉर्म में दिया गया था, आपको शॉर्ट फॉर्म उसकी याद कर लेनी है। तो Indian Institute of Vegetable Research Varanasi में, Indian Institute of Pulses Research Kanpur में आपको पहले भी बता चुका हूँ, Institute of Sugar Cane Research Lucknow में है और Indian Institute of Horticulture Research Bengaluru में है, याद रखिएगा। 1903 में भारत वर्ष की प्रथम चीनी मिल स्थापित की गई थी दोस्तों, कहाँ? प्रतापपुर में, याद रखिएगा। 1903 में देवरिया में है, उत्तर प्रदेश के। ये सवाल दोस्तों किसी परीक्षा में रिपीट किया गया है, याद नहीं आ रहा है। उत्तर प्रदेश औद्योगिक विकास निगम स्थापित है कहाँ? तो कानपुर में। स्थापना इसकी 1974 में हुई थी, ये भी आपको याद रखना है। परियोजना के निदेशालय दिए गए शॉर्ट फॉर्म में और उसकी जो है डिटेल आपको बता रहा हूँ और आपको याद रख लेनी है। डायरेक्टरेट ऑफ राइस रिसर्च कहाँ है? हैदराबाद में। Directorate of wheat research Karnal में है और डायरेक्टरेट ऑफ मेजे रिसर्च नई दिल्ली में, directorate of pulses research Kanpur में है। कौन सी आम की किस्म दशहरी एक्स नीलम के क्रॉस से विकसित की गई है? तो सही जवाब है आम्रपाली।
तेल शोधक कारखाना कहाँ है उसका मिलान करना है। ततिपाका या फिर तातीपाका आंध्र प्रदेश में है। कोयली जो है गुजरात में है। नागपट्टनम तमिलनाडु में, नुमालीगढ़ जो है असम में है, याद रखिएगा। देश में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो 1960 में हुई थी। कहाँ? उत्तराखंड में। पिछली क्लास में भी आपको बताया है। मटर की पत्ती विहीन प्रजाति कौन सी है? तो सही जवाब है अर्पणा, माफ कीजिएगा अपर्णा। पर्ण मीन्स पत्ता होता है, तो आ जब लग जाएगा तो मतलब पत्ता विहीन, तो याद रखने के लिए इतना काफ़ी है। अपर्णा जो है पत्ता विहीन प्रजाति है। बारानी द्वीप किस फसल की किस्म है? तो धान की। राष्ट्रीय पादप आनुवंशिक संस्थान संसाधन ब्यूरो कहाँ स्थित है? तो नई दिल्ली में। बहार एक प्रसिद्ध प्रजाति है दोस्तों किसकी? अरहर की। देखिए बहर, बाहर को बहर पढ़िएगा और अरहर में हर लगा हुआ है, तो बहर और हर मतलब अरहर, तो बहार प्रजाति जो है अरहर की है। राष्ट्रीय डेयरी शोध संस्थान कहाँ है? तो करनाल में है। करनाल कहाँ है? हरियाणा में। बड़ा शॉर्ट फॉर्म में दोस्तों स्थान पूछे गए हैं, तो आपको इनको याद रखना है। Central soil salinity research institute कहाँ है? करनाल में। Central tuber cross research institute Trivandrum में, international rice research institute Manila में और central arid zone research institute Kajri की बात हो रही है दोस्तों, ऐसे भी पूछ लिया जाता है, तो ये जोधपुर में है। दालों का उत्पादन पूछा किस राज्य में, गन्ना उत्पादक पूछा गया है, धान उत्पादक पूछ लिया गया है। ये सब हम लोग आर्थिकी से कवर करेंगे। दलहनी फसलों में संतुलित खाद का अनुपात कितना होता है? तो एक अनुपात दो अनुपात दो एन पी के। नाइट्रोजन एक होती है और फास्फोरस दो होती है और पोटास पोटेशियम दो होती है, याद रखिएगा। 2016 को अंतर्राष्ट्रीय दलहन वर्ष घोषित किया गया था। 2023 को संयुक्त राष्ट्र ने जो है मोटा अनाज वर्ष के रूप में घोषित किया है। पूसा बोल्ड एक प्रजाति है किसकी दोस्तों? सरसों की। संकर धान की खेती सर्वाधिक लोकप्रिय है कहाँ दोस्तों? चीन में, याद रखिएगा। राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो जयपुर में अवस्थित है, याद रखिएगा।
क्रांति दोस्तों बताई गई है, सफ़ेद क्रांति दूध से संबंधित है, हरी क्रांति अनाज या फिर खाद्यान्न से, सुनहरी क्रांति उद्यान से संबंधित है, नीली क्रांति मुर्गी पालन से ना संबंधित होकर मत्स्य उत्पादन से संबंधित है। तो यही कथन सुमेलित नहीं है। किस राज्य में केले का अधिकतम उत्पादन होता है पूछ लिया गया है, इसको आर्थिकी से करेंगे। गेहूं उत्पादन में उत्तर प्रदेश का योगदान पूछा है, इसे भी छोड़ते हैं। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ है, अभी ऊपर भी बताया गया है, तो लखनऊ में। निम्नलिखित देशों में भारत ने किसके साथ करंट अफेयर का सवाल है दोस्तों, हटाते हैं। भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ अवस्थित है? तो बरेली के इज्जत नगर में। चीन द्वारा निर्मित दुनिया के सबसे तेज कंप्यूटर का नाम पूछा है, छोड़ते हैं इसको। दोस्तों खांसी जाने का नाम <laughs> नहीं ले रही है, लेकिन वीडियो तो देनी है आपको, वादा किया है। हाल ही में प्रथम बार किस देश के वैज्ञानिकों ने स्टेम सेल से मनुष्य की लीवर कोशिकाओं की रचना की है? करंट अफेयर का सवाल है, नहीं पूछा जाएगा। निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम बायोडाइवर्सिटी शब्द का प्रयोग किया था? अच्छा सवाल है दोस्तों, तो वाल्टर जी रोजन ने किया था। निम्नलिखित में कौन एक वायु प्रदूषण की रोकथाम की एक यंत्रीय विधि नहीं है? तो साइक्लोन डिवाइडर जो है यंत्रीय विधि नहीं है। ये सवाल रिपीट किया गया है उत्तर प्रदेश प्री परीक्षा में भी। बाकी यंत्रीय विधियों में क्या है, बैग फिल्टर है, साइक्लोन कलेक्टर, साइक्लोन सेपरेटर, लेकिन साइक्लोन डिवाइडर कोई ऐसा यंत्र नहीं है, याद रखिएगा। बलूचिस्तान में भूकंप की बात की गई है, वहाँ पर भूकंप आया और उसके कारण निर्मित अस्थायी लघु द्वीप से निम्नलिखित में से किस गैस का उत्सर्जन प्रारंभ हो गया था? तो मीथेन का। तिब्बत के पठार के ऊपर 2005 में ओजोन आभा मंडल का पता लगाया था किसने? तो ये अच्छा सवाल है, केंट मूर ने। वैज्ञानिकों की निम्न टीमों में से किसने सर्वप्रथम अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन छिद्र का पता लगाया था? तो ब्रिटिश टीम ने, याद रखिएगा। कौन एक वायु प्रदूषण से संबंधित नहीं है? तो यूट्रोफिकेशन जो है वायु प्रदूषण से संबंधित नहीं है या जल से संबंधित है, जल प्रदूषण से, तो याद रखिएगा। जल में जो है ऑक्सीजन की मात्रा जो है कमी आ जाती है इस घटना के कारण।
फिर पेड़ पौधों एवं जंतुओं की सर्वाधिक विविध विविधता जो है विशेषता है किसकी? उष्णकटिबंधीय आर्द्र वनों की। उत्तर प्रदेश में गन्ने का समर्थन मूल्य एफआरपी पूछा गया है दोस्तों। गन्ने का समर्थन मूल्य एफआरपी के नाम से जाना जाता है, ना कि एमएसपी। जनपदों में कौन क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है? तो दिए गए जनपदों में वाराणसी। उत्तर प्रदेश का मुख्य लोक नृत्य कौन सा है दोस्तों? धोबिया, सायरा और राई तीनों हैं। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में महिला आबादी कुल आबादी का लगभग कितना है? तो अड़सठ अड़तालीस प्रतिशत। उर्दू को द्वितीय राजभाषा कब घोषित किया गया था? तो उन्नीस सौ नवासी में। उत्तर प्रदेश में कुछ कुल पुरुष साक्षरता कितनी है? तो दोस्तों आपको कई बार बताया है, सत्तावन, सत्तावन में दस और जोड़िए सड़सठ, और सड़सठ में दस और जोड़िए तो सतहत्तर। तो बीच वाला ही जो है पूरे उत्तर प्रदेश की साक्षरता की बात कर रही है। नारियों को कमतर आंका जाता है, न केवल भारत में बल्कि उत्तर प्रदेश में भी। तो सबसे नीचे महिला साक्षरता, तो सबसे कम सत्तावन प्रतिशत महिला साक्षरता है उत्तर प्रदेश में, सड़सठ प्रतिशत जो है कुल साक्षरता है उत्तर प्रदेश में, और सतहत्तर प्रतिशत जो है पुरुषों की साक्षरता है। बस याद हो गया दोस्तों। उत्तर प्रदेश में केंद्रीय विश्वविद्यालयों की संख्या पूछ ली गई है दोस्तों, अभी पिछली एक वीडियो में आपको बताया है कितनी है, पाँच, याद रखिएगा। एकदम हाल का अपडेट बताया है आपको। उत्तर प्रदेश के जनपदों में भोक्सा जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो बिजनौर और आगरा में। किस शहर में जैव प्रौद्योगिकी पार्क स्थित है दोस्तों? तो लखनऊ में। उत्तर प्रदेश की फसल गहनता 160। उत्तर प्रदेश में कृषि विश्वविद्यालयों की संख्या की बात कही गई है कितनी है दोस्तों? तो पाँच। ये आंकड़ा दोस्तों अपडेट नहीं है, इसको एक बार गूगल कर लीजिएगा, पुराना सवाल है, मैंने देखा नहीं है इसको। एक आध बढ़ा ही होगा, कम तो नहीं हुआ होगा, झांसी वाला बढ़ गया होगा। भारतीय साग भाजी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? तो वाराणसी में। अब करंट अफेयर्स आ गए हैं दोस्तों, इनको छोड़ते हुए आगे हम लोग सीधे विविध में आते हैं। बोरोबुदुर स्तूप कहाँ अवस्थित है? तो जावा में। जावा कहाँ है? इंडोनेशिया में। निम्नलिखित में से किसे स्वर्ण द्वार का नगर कहा जाता है? तो सही जवाब है सैन फ्रांसिस्को को।
विश्व संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन की रिपोर्ट के अनुसार ये भ्रमण वाला पूछा गया करंट अफेयर छोड़ते हैं। भारत का राष्ट्रीय सामुद्रिक पार्क स्थित है कहाँ दोस्तों? कच्छ के रन में, याद रखिएगा, कच्छ में। किसमें नेचुरल हिस्ट्री का राष्ट्रीय संग्रहालय नहीं है? तो हैदराबाद में नहीं है। हरियाली योजना किससे संबंधित है दोस्तों? जल प्रबंधन से। कब शुरू हुई थी? 2003 में। अब हरियाली प्रबंधन का मतलब दोस्तों फसल से मत जोड़ के बैठ जाइएगा, ना कृषि से, जल प्रबंधन से है। अब दोस्तों दूसरे प्रश्न पत्र के हल को तैयार करते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सही नहीं है? कौन सा कथन सही नहीं? ब्रिटिश काल में भारत विनिर्मित माल का पूर्ति करता था, यही कथन सही नहीं है दोस्तों। भारत जो है कच्चे माल का पूर्ति करता था। भूदान आंदोलन का सर्वप्रथम प्रारंभ किस राज्य में हुआ? तो आंध्र प्रदेश में हुआ, याद रखिएगा। पोचमपल्ली गांव से हुआ। किसने शुरू किया? आचार्य विनोबा भावे ने। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। कागज उद्योग के लिए टीटागढ़, सीमेंट के लिए लखेरी, लोहा इस्पात के लिए भिलाई और खनिज तेल शोधन शाला जो है अम्बाला मुकुल में अवस्थित है, याद रखिएगा। कच्छ की खाड़ी में स्थित कांडला निम्नलिखित में से किसके लिए प्रसिद्ध है? तो सही जवाब है निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र के लिए, export processing zone. Current affair का सवाल है, इसको छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। पृथ्वी अपने कक्ष में लगभग चवालीस सौ किलोमीटर प्रति घंटा की गति से घूमती है। इस गति को हम अनुभव क्यों नहीं कर पाते? कारण है दोस्तों, क्योंकि संपूर्ण सूर्यमंडल भी चलायमान है। 2011 की जनगणना 2011 में निम्नलिखित राज्यों में किसमें शिशु मृत्यु दर अखिल भारतीय औसत से कम थी? तो सही जवाब है तमिलनाडु। 2001 से 11 के मध्य उत्तर प्रदेश में लिंगानुपात में कितनी की वृद्धि हुई है? तो 10 महिलाओं की वृद्धि हुई है 1000 पुरुषों पर, याद रखिएगा। भारत का संविधान अंगीकृत एवं अधिनियमित हुआ था कब दोस्तों? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। लागू कब हुआ था? 26 जनवरी 1950 को। भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहा जाता है? तो संविधान की उद्देशिका को संविधान की आत्मा कहा जाता है। भारतीय संविधान सभा के उद्घाटन अधिवेशन की अध्यक्षता की गई थी दोस्तों किसके द्वारा?
तो आप लोग सभी जानते होंगे सच्चिदानंद सिन्हा जी के द्वारा, क्योंकि ये जो थे अस्थायी अध्यक्ष थे। भारतीय राज व्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन सर्वोच्च है? तो संविधान जो है सर्वोच्च है। सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ था? तो 2005 में। कौन स्वतंत्र भारत के किसी राज्य की सर्वप्रथम महिला राज्यपाल बनी थी? तो एकदम बच्चा सवाल है, सरोजिनी नायडू। एक संघीय व्यवस्था और केंद्र में द्वैध शासन भारत में लागू किया गया था कब दोस्तों? 1935 के अधिनियम के द्वारा। एक राज्य को संघ में सम्मिलित करने अथवा नए राज्यों की स्थापना करने की कार्यपालिका की शक्ति निम्नलिखित में से किसे प्राप्त है? तो संसद को। बंदी बनाए गए व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की रक्षा किस अनुच्छेद में दी गई है? तो अनुच्छेद 15 में भी नहीं है, अनुच्छेद 17 में भी नहीं है, बल्कि अनुच्छेद 22 में दी गई है, याद रखिएगा। बताना है दोस्तों, मौलिक अधिकार भाग तीन में दिए गए हैं, मौलिक कर्तव्य भाग चार ए में दिए गए हैं, संघ क्षेत्र जो है संघ का प्रावधान जो है भाग पाँच में, राज्य सरकार का प्रावधान भाग छः में है, आपात उपबंध जो है भाग अट्ठारह में दिए गए हैं, याद रखिएगा। शब्द धर्मनिरपेक्ष भारत के संविधान की प्रस्तावना में किस संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया था? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। अब तक मात्र और मात्र एक ही संशोधन हुआ है, किसमें? प्रस्तावना में। तब क्या जोड़ा गया? सपा, एस पी ए। सपा का मतलब समाजवादी, पी का मतलब पंथ निरपेक्ष और ए का मतलब अखंडता। ये तीन शब्द जोड़े गए थे, याद रखिएगा। कौन एक नए राज्य के निर्माण के लिए संवैधानिक उपबंध नहीं है? एक राज्य संघ राज्य क्षेत्र शामिल कर सकेगा, यही संवैधानिक उपबंध नहीं है। बाकी किसी राज्य का क्षेत्र बढ़ाकर, उसके राज्य का क्षेत्र घटाकर, किसी राज्य का नाम परिवर्तित कर नए राज्य का निर्माण किया जा सकता है। किस संशोधन के द्वारा संपत्ति का अधिकार समाप्त कर दिया गया? तो चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा यह अधिकार समाप्त कर दिया गया और एक विधिक अधिकार का दर्जा इसको दे दिया गया संविधान के अनुच्छेद 300 ए में। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है दोस्तों? तो अनुच्छेद 17। राष्ट्रपति के रिक्त पद को भरना अनिवार्य होता है कितने दिन के अंदर? छः माह के अंदर, याद रखिएगा। निम्नलिखित में कौन नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों को नियत करने के लिए सक्षम है? तो संसद, ये भी याद रखिएगा। संविधान के अनुच्छेद भाग दो में, संविधान के भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के तहत नागरिकता का प्रावधान किया गया है।
उपराष्ट्रपति को उसके पद से निम्नलिखित में से किसके प्रस्ताव के द्वारा हटाया जा सकता है? तो राज्यसभा के प्रस्ताव के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन संसद का अनन्य भाग नहीं है? तो सही जवाब है उपराष्ट्रपति संसद का अनन्य भाग नहीं है। संविधान का अनुच्छेद उनासी कहता है कि संसद का निर्माण जो है राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा तीनों से मिलकर होगा। संसद की स्थायी समिति के सदस्यों को लोकसभा एवं राज्यसभा से किस अनुपात में लिया जाता है? तो सही जवाब है क्रमशः दो और एक के अनुपात में। दोस्तों, आपको लग रहा होगा कि मैं ज़्यादा व्याख्या नहीं कर रहा हूँ, कोई ज़रूरत नहीं है, सीधे एज ए डिश उठा के प्रश्न पूछ लिया जाएगा और व्याख्या अगर करने पे आए तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। हमारा उद्देश्य वही है कि यदि यहाँ से क्वेश्चन रिपीट होता है वो गलत ना हो, यही इस सीरीज का उद्देश्य है, वही हम लोग पूरा कर रहे हैं। भारत के प्रधानमंत्री के विषय में ज़्यादा ज्ञान की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, आप सब जान रहे होंगे पूरी व्याख्या। भारत के और जो जहाँ पे ज़रूरत होती है मैं वो बता देता हूँ। भारत के प्रधानमंत्री के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सही है? तो केवल और केवल एक, प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का वास्तविक नेता होता है। निम्नलिखित में से कौन संसद के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता करने हेतु अधिकृत है? तो सही जवाब है लोकसभा अध्यक्ष, याद रखिएगा। लोकसभा के कितने सदस्य मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव ला सकते हैं? तो पचास सदस्य। न्यायिक पुनरावलोकन प्रचलित है दोस्तों भारत और यूएसए दोनों में। फिर है उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज की पेंशन कहाँ से दी जाती है? तो भारत की संचित निधि से। संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ में संचित निधि का प्रावधान किया गया है। बाकी राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक आदि के वेतन और भत्ते इसी निधि पर भारित होते हैं। किस कानून के अंतर्गत यह विहित है कि भारत के उच्चतम न्यायालय की संपूर्ण कार्रवाई अंग्रेजी भाषा में होगी? अच्छा सवाल है, भारतीय संविधान की धारा तीन सौ अड़तालीस के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन तृणमूल लोकतंत्र से संबंधित है? तो पंचायती राज पद्धति। बहुत अच्छा सवाल है दोस्तों, तृणमूल लोकतंत्र की बात की गई है। भारत की अर्थव्यवस्था है दोस्तों कैसी? मिश्रित अर्थव्यवस्था।
रोशनी शब्द समाचारों में था या किस किस लिए जाना जाता है? करंट अफेयर का सवाल है, किससे संबंधित है? तो सही जवाब है जनजातीय युवकों के कौशल विकास और प्रशिक्षण कार्यक्रम से। करंट अफेयर का सवाल छोड़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा निर्धनता के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो सही जवाब है बढ़ती निवेश दर। दोस्तों आपको पता होगा कि एक वीडियो बजट पे दिया है और अभी आज ही, मतलब कल की बात कर रहा हूँ, सोमवार को जो है एक वीडियो फरवरी अंतिम के नाम से दिया है, उसमें आर्थिक समीक्षा को विशेष स्थान दिया गया है। तो बजट और आर्थिक समीक्षा दोनों तैयार आपके हो जाएंगे, भाई बस वही दो वीडियो देख लीजिएगा। स्वाधार योजना संबंधित है दोस्तों किससे? विषम परिस्थितियों में रहने वाली महिलाओं से। उनके लिए सरकार के द्वारा विभिन्न प्रकार सरकार के द्वारा जो है उनको आर्थिक मदद दी जा रही है। सेवा कर के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए। यह प्रत्यक्ष कर है। कथन कौन सा सही है ये बताना है। सेवा कर पर विचार करके बताना है। यह प्रत्यक्ष कर है? जी नहीं दोस्तों, यह अप्रत्यक्ष कर है। तो दूसरा विकल्प भी दिया है, या अप्रत्यक्ष कर है, तो ये कथन सही है। या उन्नीस सौ चौरानवे में लागू किया गया था, यह कथन भी सही है। दोस्तों चेलैया समिति की सिफारिश पर इसको लागू किया गया था उन्नीस सौ चौरानवे में। भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का किसने आकलन किया था? तो दादा भाई नौरोजी ने। बारहवीं पंचवर्षीय योजना में निम्नलिखित में से किस मद में सबसे अधिक धनराशि विनिहित की गई थी? सामाजिक सेवाओं की मद में। किसी देश में जीवन स्तर प्रतिबिंबित होता है दोस्तों किससे? प्रति व्यक्ति आय के आधार से। भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ क्या है दोस्तों? सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व। निम्नलिखित में से कौन एक संस्था ग्रामीण अवस्थापना विकास कोष के अर्थ प्रबंध को संचालित करती है? तो नाबार्ड। बारह जुलाई उन्नीस सौ बयासी को इसकी स्थापना की गई थी। ये करंट अफेयर का सवाल है, इसको छोड़ते हैं, दोनों को छोड़ते हैं। उदारीकरण, निजीकरण और भूमंडलीकरण की नीति नई आर्थिक नीति के रूप में निम्न में से किस प्रधानमंत्री द्वारा स्वीकार की गई थी? तो नरसिम्हा राव। उस समय दोस्तों वित्त मंत्री कौन थे? तो मनमोहन सिंह, याद रखिएगा। <coughs> फिर करंट अफेयर का सवाल है, छोड़ते हैं। निम्नलिखित फसलों में से कौन सी एक फसल राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन में सम्मिलित नहीं है? तो मोटा अनाज सम्मिलित नहीं है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन 2007 में शुरू किया गया था। किन फसलों के उत्पादन को बढ़ाने के लिए गेहूं, चावल और दाल। बैंकों के लिए वित्तीय वर्ष दोस्तों अप्रैल से मार्च है, किंतु आरबीआई के लिए यह वित्तीय वर्ष क्या है? बहुत अच्छा सवाल है साथियों, जुलाई से जून। एक अप्रैल से इकतीस मार्च है दोस्तों। किसके लिए? अप्रैल से मार्च है, जी हाँ, बैंकों के लिए। लेकिन आरबीआई के लिए कितना है? जुलाई से जून, सही है। नए रिजर्व बैंक गवर्नर के अनुसार इसको हटाते हैं। करंट अफेयर का सवाल है, उस समय उन्होंने बयान दिया था, उसी के आधार पे पूछा गया है। कौन सा देश भारत को सर्वाधिक स्वर्ण का निर्यात करता है? छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। दोनों सवाल, ये भी करंट अफेयर का ही सवाल है, सब आर्थिकी से कवर करेंगे साथियों। निम्नलिखित में से कौन सी संस्था भारत में सहयोग निधियों का नियमन करती है? तो सेबी। एक व्यक्ति एक संवेदनशील तराजू पर खड़ा है, यदि वह गहरी सांस अंदर लेता है तो तराजू की रीडिंग जो है दोस्तों कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, याद रखिएगा, अच्छा सवाल है। फिर क्या कहा गया है, एक मकान में दो बल्ब, दो बल्बों में से एक दूसरे से अधिक चमकदार है, इन दोनों में से किस बल्ब में उच्चतर अवरोधक है? <clears throat> जी हाँ साथियों, जो कम चमकेगा उसमें ज़्यादा अवरोध होगा। तो मंद रोशनी वाले बल्ब में याद रखिएगा, जो कच्चा बल्ब होता है कहते हैं उसमें रोशनी ज़्यादा होती है, वो जल्दी फुच से हो जाता है। आप लोगों ने ये प्रयोग देखा होगा। जेट हवाई यान नीचे के स्ट्रेटोस्फीयर में बड़ी सरलता और आसानी से उड़ता है, इसकी निर्दिष्ट व्याख्या क्या हो सकती है साथियों? नीचे के स्ट्रेटोस्फीयर में बादल और पानी की बाष्प नहीं होती है, सही कथन है दोस्तों। नीचे के स्ट्रेटोस्फीयर में लंब रूपी हवाएं नहीं होती हैं, इसलिए भी आसानी से उड़ सकता है, इसलिए दोनों कथन सही हैं। ट्रैफिक सिग्नल में लाल प्रकाश प्रयुक्त होता है क्योंकि इसकी तरंग दैर्ध्य दोस्तों सबसे अधिक होती है, याद रखिएगा, आपको कल भी बताया था, सबसे कम बैंगनी रंग की। किसी टीवी सेट को चलाने के लिए रिमोट नियंत्रण इकाई द्वारा किसका प्रयोग किया जाता है? तो सही जवाब है रेडियो तरंगों का।
कथन और निष्कर्ष बताए गए हैं। भारी भरी हुई गाड़ी को चलाने में उसे चलायमान रखने के लिए आवश्यक ताकत से अपेक्षाकृत अधिक ताकत से धक्का देना पड़ता है। निष्कर्ष, एक बार गाड़ी चलने के बाद घर्षण कम होता है, यही इसका निष्कर्ष है साथियों। अपने कक्ष में एक उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाता रहता है, वह ऐसा निम्न में से किस कारण से कर पाता है? तो केंद्राभिमुखी बल के कारण या अभिकेंद्रीय बल के कारण। एक वस्तु दो समांतर समतल दर्पणों के बीच रखी जाती है, बने प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होगी? अनंत। सोनार में हम उपयोग करते हैं दोस्तों पराश्रव्य तरंगों में, इसकी फुल फॉर्म पूछ ली जाती है, साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग। समुद्र की गहराइयों में डूबी वस्तुओं का पता लगाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। दूरसंचार के लिए प्रयुक्त तरंगें हैं दोस्तों दृश्य प्रकाश, इंफ्रारेड या फिर अल्ट्रावायलेट या माइक्रोवेव। तो सही जवाब है माइक्रोवेव। निकट दृष्टिदोष की रोग मुक्ति होती है दोस्तों अवतल लेंस के द्वारा। एक अंतरिक्ष यात्री अपने सहपाठी को चंद्रमा की सतह पर सुन नहीं सकता क्योंकि वहाँ पर वायुमंडल नहीं होता है, अर्थात निर्वात होता है, इसलिए ध्वनि प्रचारित नहीं हो सकती है क्योंकि निर्वात में ध्वनि नहीं चलती है। सूर्यास्त तथा सूर्योदय के समय सूर्य के लाल रंग होने का कारण क्या है? तो प्रकाश का प्रकीर्णन। खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब होता है दोस्तों काल्पनिक और बड़ा, याद रखिएगा। खारे पानी को शुद्ध पानी में परिवर्तित करने की प्रक्रिया को कहते हैं दोस्तों उत्फुलन, उत्क्रमण परासरण या प्रस्वेदन या विद्युत पृथक्करण। इसको देख लेता हूँ, ये मुझे भी नहीं पता है साथियों। डी उत्क्रम परासरण, इसके द्वारा खारे पानी को शुद्ध पानी में परिवर्तित किया जाता है। संभवतः रिवर्स ऑस्मोसिस की बात हो रही है, RO की, aro की। हाल ही में सीरिया के गृह युद्ध में, ये छोड़ो साथियों, देख लेते हैं, अच्छा है। गृह युद्ध में रासायनिक हथियार का प्रयोग हुआ था, इसमें से कौन सा रसायन प्रयुक्त हुआ था? अच्छा है साथियों, सरीन गैस। तो सीरिया और सरीन दोनों को जोड़ दीजिएगा, भूलेंगे नहीं। कौन सा रसायन कृत्रिम वर्षा में प्रयोग किया जाता है? तो सिल्वर आयोडाइड। वनस्पति तेल से वनस्पति घी में प्रयुक्त होता है बनाने में तो हाइड्रोजन, और जो उत्प्रेरक होता है वो निकिल होता है, ये भी याद रखिएगा। ओजोन जल के सूक्ष्म जीवों को मार देती है क्योंकि ओजोन रेडियो एक्टिव नहीं है। तो दोस्तों कथन और कारण दिए गए हैं, दोनों सही हैं दोस्तों, लेकिन व्याख्या नहीं है, व्याख्या नहीं करता है।
सूची एक को सूची दो से मिलाना है। फ्रेयान जो है दोस्तों प्रशीतक है, जी हाँ, फ्रिज वगैरह में इसका इस्तेमाल किया जाता है। टेट्रा एथिल लेड एंटीनॉक एजेंट है, पेट्रोल में मिलाया जाता है। बेंजीन हेक्साक्लोराइड जो है कीटनाशी है और कार्बन टेट्राक्लोराइड जो है अग्निशामक है, याद रखिएगा। अंगुलियों के निशानों की बहुरंगीय सतह पर उभारने हेतु निम्न में से क्या प्रयुक्त होता है? तो फ्लोरोसेंट पाउडर, याद रखिएगा। लिक्विड पेट्रोलियम गैस किसके मुख्य अवयव हैं? मतलब इसके मुख्य अवयव क्या हैं? तो इथेन, प्रोपेन और ब्यूटेन। डीपीटी का टीका निम्नलिखित में से किससे सुरक्षा हेतु दिया जाता है? तो डिप्थीरिया, कुकर खांसी और टिटनेस से सुरक्षा हेतु दिया जाता है। National bureau of plant genetics resources कहाँ स्थित है दोस्तों? तो नई दिल्ली में। शरीर के जोड़ों में गठिया रोग निम्नलिखित में से किसके जमाव से होता है? तो यूरिक अम्ल के जमाव से होता है। लंबे समय तक उपवास रखने का सर्वाधिक प्रभाव शरीर के किस अंग पर पड़ता है? तो सही जवाब है गुर्दे पर। निम्न में से कौन उपवास निम्न में से कौन भारत का देश में निर्मित हल्का युद्ध योग्य हवाई जहाज है? तो तेजस। कथन और कारण दिए गए हैं। एक हवाई जहाज के पंख की ऊपरी सतह उन्नत उन्नतोदर बनाई जाती है और नीची सतह नतोदर बनाई जाती है, सही है। शीर्ष भाग पर वायु प्रवाह की द्रुत गति कम होती है और इसलिए अधोभाग में शीर्ष भाग से दबाव कम रहता है। तो दोस्तों <coughs> ये तो सही है, लेकिन आर गलत है। एक बार कल्पना करिएगा दोस्तों कि उसकी डिजाइन इसी तरह की बनाई जाती है ताकि नीचे वायुदाब अधिक रहे, ऊपर कम रहे। कौन हरित जलवायु कोष के लिए सही नहीं है? इसकी स्थापना डरबन में आयोजित जलवायु परिवर्तन सभा में हुई थी, कथन एक है। या फिर यह विकासशील देशों में कार्यक्रमों द्वारा नीतियों का समर्थन करेगा। और तीसरा है विकसित देश इसके लिए कोष प्रदान करेंगे। और चौथा है यह कोष 2014 से कार्य करना प्रारंभ करेगा। तो कथन ए जो है दोस्तों सही नहीं है, बाकी बी, सी और डी तीनों सही हैं। अब जो है तर्क शक्ति और परीक्षण के सवाल आ गए हैं, इनको छोड़ते हुए आगे बढ़ते हैं। करंट अफेयर पे आते हैं सीधे एक सौ सैंतालीस, इसको भी छोड़ते हैं और फिर विविधा पर आते हैं। हीरे की बिक्री में भार की इकाई कैरेट होती है। एक कैरेट कितने के बराबर होता है? तो 200 मिलीग्राम के बराबर होता है।
निम्नलिखित में से कौन संघ राज्य क्षेत्र नहीं है? एकदम बच्चा सवाल है, इसको छोड़ ही देते हैं। दोस्तों ये दोनों पेपर कंप्लीट हुए हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, दोनों कंप्लीट होते मिलते हैं अगली क्लास में। धन्यवाद।